हेलो दोस्तों, welcome to marathon GK GS. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग Bpsc और बिहार SI mains के स्पेशल बिहार से रिलेटेड जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं उसको देखने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। उम्मीद करता हूं कि जो Bpsc एग्जामिनेशन 30 अप्रैल को होने वाली है और जो Bihar S S, Bihar police SI का जो मेंस होने वाला है उसमें ये सेशन आपको बहुत मदद करेगा। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो में क्वेश्चंस का कलेक्शन कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये बिहार स्पेशल क्विज है। पहला क्वेश्चन आपके लिए है, बिहार दिवस कब मनाया जाता है? पहला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, बिहार दिवस कब मनाया जाता है? आपके ऑप्शन है 1 अप्रैल, दूसरा है 22 मार्च, तीसरा है 12 दिसंबर और चौथा है 15 नवंबर। जैसा कि आप सब जानते हैं कि बिहार दिवस जो है कि हमारे यहाँ प्रतिवर्ष मनाया जाता है, वो डेट है आपका 22 मार्च। बिहार के एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन टू the point पूछ लिया जाता है, खासकर Bpsc के एग्जामिनेशन में और बिहार SI mains में इस तरह के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन का आंसर हो गया आपका ऑप्शन नंबर बी। दूसरा क्वेश्चन आपके पास है कि बिहार में, भारत में बिहार की स्थिति क्या है? ऑप्शन ए उत्तर पूरब, ऑप्शन बी उत्तर पश्चिम, ऑप्शन सी उत्तर दक्षिण या ऑप्शन डी पश्चिम उत्तर। तो इसका सही जवाब होगा दोस्तों उत्तर पूरब, ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। जो बिहार की भौगोलिक स्थिति है उससे रिलेटेड ये क्वेश्चन था कि बिहार की स्थिति भारत में क्या है। आंसर आपका होगा उत्तर पूरब। चलते हैं तीसरे क्वेश्चन की ओर। 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या घनत्व क्या है? ऑप्शन 1102 वर्ग प्रति किलोमीटर, 1104 प्रति वर्ग किलोमीटर, 1106 वर्ग किलोमीटर और 918 प्रति वर्ग किलोमीटर। तो इसका सही जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी 1106 प्रति वर्ग किलोमीटर। 2011 के जनगणना से रिलेटेड बिहार के एग्जामिनेशन में ये प्रश्न कई बार रिपीट हो चुके हैं और आने वाले परीक्षा में भी ये क्वेश्चन आने की संभावना बहुत है, तो आप इसे ध्यान में रखेंगे। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। चौथा प्रश्न आपके स्क्रीन पर रहा, 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार की साक्षरता दर क्या है? बिल्कुल 2011 के जनगणना के अनुसार से क्वेश्चन कई बार आया है, तो इसका ऑप्शन नंबर डी होगा आपका दोस्तों इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत। बिहार की जो साक्षरता दर है वो इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव, 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिले की लिंगानुपात सर्वाधिक है? मैक्सिमम सेक्स रेशियो किस जिले की है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर सी गोपालगंज। गोपालगंज में जो है दोस्तों वो 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार में सबसे ज़्यादा सेक्स रेशियो है, लिंगानुपात है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः पे। निम्न में से कौन सा विकल्प सही है, सॉरी सही नहीं है आपको बताना है। ऑप्शन नंबर ए राज्यसभा सदस्य की संख्या बिहार में 16, लोकसभा सदस्य की संख्या बिहार में 42, विधानसभा सदस्य की संख्या बिहार में 243 और विधान परिषद सदस्य की संख्या बिहार में 90, या ऑप्शन नंबर ई बी और डी दोनों गलत है। तो जहां तक इस आंसर का जवाब है इस क्वेश्चन का ई आंसर सही है, बी और डी दोनों जो है वो गलत है, क्योंकि बिहार में लोकसभा तो 16 है, आपको पता है बिहार में लोकसभा कितनी है, 16 है।
सॉरी राज्यसभा सोलह है। लोकसभा कितने हैं भाई? तो लोकसभा जो है वो चालीस है। बिहार में लोकसभा सदस्य की संख्या कितनी है? चालीस। आपका ऑप्शन में क्या दे रहा है? बयालीस दे रहा है। विधानसभा सही है, दो सौ तैंतालीस है। और विधान परिषद नब्बे नहीं है दोस्तों। बिहार विधान परिषद बिहार में कितने हैं? पचहत्तर है। तो चालीस और पचहत्तर सही जवाब है, जबकि आपके ऑप्शन में बयालीस और नब्बे था। तो इसके रिगार्डिंग ऑप्शन नंबर ई जो है वो बिहार के इन सदस्यों की संख्या से रिलेटेड गलत जवाब है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सात, बिहार के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? आप लोगों ने इस तरह के प्रश्न कई बार देखे होंगे। इसका सही जवाब होगा किशनगंज। किशनगंज में सर्वाधिक वर्षा होती है। बिहार के जिलों से रिलेटेड आपको बता दूं तो अगर आपसे पूछ दे कि सबसे गर्म जिला या सबसे ठंडा जिला कौन सा है, तो इन दोनों का जवाब होता है गया। दोनों का जवाब क्या होगा? गया। सबसे गर्म जिला भी है, ठंडा जिला भी है, और सर्वाधिक वर्षा वाला जिला जो है वो किशनगंज है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ के ऊपर। बिहार की राजकीय पक्षी मछली कौन सी है? ऑप्शन मांगुर, रोहू, कतला या डॉल्फिन। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा मांगुर। मांगुर दोस्तों एक मछली है जो बिहार की राजकीय मछली है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ में, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? कई बार ये क्वेश्चन Bpsc में पूछा गया है। पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा वर्ष 1916 में पटना उच्च न्यायालय यानी हाई कोर्ट की स्थापना की गई थी। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। 2011 जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिले की जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है? ध्यान देना, वो लिंगानुपात पूछा गया था, इसका आंसर गोपालगंज था। ये जनसंख्या घनत्व पूछा गया है कि सबसे अधिक किसका है, तो आपका आंसर होता है शिवहर। तकरीबन 1800 प्लस व्यक्ति एक वर्ग किलोमीटर में रहते हैं। एक किलोमीटर में लगभग 1800 से ज़्यादा व्यक्ति रहते हैं, तो सबसे ज़्यादा घनत्व कहाँ है भाई? शिवहर में है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। ग्यारहवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा, बिहार की जानकारी सर्वप्रथम किस ग्रंथ में मिलता है? ऑप्शन है महाभारत में, ऋग्वेद में, रामायण में या शतपथ ब्राह्मण में। जिसका सही जवाब होगा शतपथ ब्राह्मण में बिहार शब्द की सबसे पहली बार जानकारी मिला है bihar ke baare me कि बिहार भी कोई प्रांत हुआ करता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर बारह है, बिहार उड़ीसा सहित एक प्रांत के रूप में बंगाल से कब अलग हुआ था? ध्यान देना, क्वेश्चन ध्यान से समझिएगा। उड़ीसा सहित पूछा गया है, ये नहीं पूछा जा रहा है कि बिहार उड़ीसा से कब अलग हुआ था। दोनों साथ में बंगाल से कब अलग हुए थे, तो इसका जो सही जवाब है वो है बाईस मार्च उन्नीस सौ बारह। और इसी बाईस मार्च को हम लोग जो है एक दिवस मनाते हैं जिसको हम बिहार दिवस के नाम से जानते हैं। ध्यान देना, बाईस मार्च उन्नीस सौ बारह को बिहार और उड़ीसा ये दोनों जो है वो बंगाल से अलग हुए थे। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तेरहवां प्रश्न है, किस राज्य से बिहार की सीमा नहीं लगती है? बिल्कुल दोस्तों क्वेश्चन समझ में आ गया आपको। ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा या झारखंड। किससे नहीं लगती है? तो इसका सही जवाब होगा उड़ीसा से बिहार की जो सीमा है वो नहीं लगती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। चौदहवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार में स्थित नहीं है? नहीं है पूछा गया है। ऑप्शन है भीम बांध वन्यजीव अभ्यारण्य, दूसरा ऑप्शन है गौतम बुद्ध वन्यजीव अभ्यारण्य, तीसरा ऑप्शन है वाल्मीकि नगर वन्यजीव अभ्यारण्य, चौथा है उपयुक्त सभी या इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब होगा इनमें से कोई नहीं। ऐसा कोई नहीं है जो बिहार में उपलब्ध नहीं है, ये सब के सब जो है वो बिहार में उपलब्ध है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
कांवर पक्षी बिहार बिहार के किस जिले में है? ये भी क्वेश्चन Bpsc में पूछा गया है एक बार दोस्तों। कांवर पक्षी बिहार, तो इसका सही जवाब जो होगा वो होगा बेगूसराय में। कहाँ पर है? बेगूसराय में कांवर पक्षी बिहार स्थित है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। त्रिवेणी नहर बिहार की किस नदी से निकलती है? ये Bpsc का क्वेश्चन प्रीवियस Bpsc में पूछा गया क्वेश्चन है और दरोगा मेंस के लिए बहुत महत्वपूर्ण है जो अभी होने वाला है। इसका जो सही जवाब होगा दोस्तों, त्रिवेणी नहर कहाँ से निकलती है? तो आंसर होता है गंडक नदी से निकलती है। कहाँ से निकलती है? गंडक नदी से निकलती है। अगला प्रश्न दोस्तों सत्रहवां प्रश्न है, बिहार में किस बिहार में स्थित पटना हवाई अड्डा का नाम किस महापुरुष के नाम पर है? उसका सही जवाब होगा option number D, Jayaprakash Narayan के नाम पर पटना हवाई अड्डा का नाम रखा गया है। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अठारहवां प्रश्न है आपका, बिहार का प्रथम हिंदी समाचार पत्र निम्न में से कौन है? ऑप्शन है सर्वहितैषी, बिहार बंधु, बिहार नामा या नूरुल अनवार। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा option number B, Bihar Bandhu जो है ये सबसे पहला हिंदी समाचार पत्र है बिहार का। अगला क्वेश्चन उन्नीस नंबर, बिहार की यात्रा करने वाले प्रथम अंग्रेज कौन है? वीवीए बना लीजिए दोस्तों, किसी न किसी एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है और इसका सही जवाब होगा Ralph Finch, option number C. Ralph Finch जो है ये बिहार आने वाला पहला अंग्रेज था। बीसवां क्वेश्चन है कि देश के उप प्रधानमंत्री बनने वाले प्रथम बिहारी कौन है? मतलब भारत में उप प्रधानमंत्री के पद पर जाने वाले पहले बिहारी का नाम पूछा है। ऑप्शन डॉक्टर जाकिर हुसैन, अब्दुल गफूर, जगजीवन राम या सच्चिदानंद सिन्हा। इसका सही जवाब होगा बाबू जगजीवन राम, जिनकी बेटी मीरा कुमार लोकसभा की पहली महिला। अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, बिहार महोत्सव का आयोजन इस वर्ष कहाँ किया गया है? तो बिहार महोत्सव का जो आयोजन है वो इस वर्ष अहमदाबाद में किया गया है। याद रखना दोस्तों, ये काफ़ी डिफ़िकल्ट है, इस चीज़ को गेस भी आप नहीं कर सकते हो क्योंकि बिहार महोत्सव का आयोजन बिहार से बाहर अहमदाबाद जो है ये गुजरात में है, तो गुजरात में इसका जो है आयोजन किया गया है। इक्कीसवां क्वेश्चन है दोस्तों, बाईसवां क्वेश्चन आपके लिए है कि बिहार की गंडक परियोजना से लाभान्वित होने वाले क्षेत्र कौन-कौन हैं? ऑप्शन केवल बिहार का क्षेत्र, बिहार और उत्तर प्रदेश का क्षेत्र, बिहार उत्तर प्रदेश नेपाल का क्षेत्र, बिहार यूपी झारखंड और नेपाल का क्षेत्र। ये चार ऑप्शन है और इसके सही जवाब है बिहार, यूपी और नेपाल के क्षेत्र से गंडक परियोजना से जो है वो लाभान्वित होने वाले क्षेत्र है, उनको फ़ायदा पहुंचता है। दोस्तों इस वीडियो में बिहार से संबंधित कुल 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन का जो है वो कलेक्शन करके लाया गया है आपके लिए, तो इस सारे क्वेश्चंस को बारीकी से अच्छे से याद कर लीजिएगा। तेईसवां क्वेश्चन की अगर हम बात करें दोस्तों, तेईसवां क्वेश्चन, तो तेईसवां क्वेश्चन है कि बिहार का सबसे पुराना उद्योग चीनी उद्योग है, इसका पहला कारखाना किसके द्वारा लगाया गया था? पुर्तगालियों के द्वारा, अंग्रेजों द्वारा, डचों के द्वारा या फ्रांसीसियों के द्वारा?
इसका सही जवाब होगा डचों के द्वारा बिहार का सबसे पुराना उद्योग चीनी उद्योग। ये भी कई बार प्रश्न पूछ सकता है कि बिहार में सबसे पुराना उद्योग कौन सा है, तो वो चीनी उद्योग है जो कि डचों के द्वारा लगाया गया था। ठीक है, पटना में डच कब आए थे दोस्तों? तो 1632 ईस्वी में आया था। प्रीवियस Bpsc का क्वेश्चन है ये। चलते हैं अगला तेईसवां चौबीसवां क्वेश्चन पे। गुरु प्रसाद सेन द्वारा संपादित समाचार पत्र निम्न में से कौन सा है? तो गुरु प्रसाद सेन जो है वो एक एडिटर थे जो समाचार पत्र निकाले थे। ऑप्शन आपके पास है the Searchlight, the Bihar Herald, Bihar Bandhu या नूरुल अनवार। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा द बिहार हेराल्ड। इसके जो संपादक थे ये गुरु प्रसाद सेन थे, इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। एंड इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन जो है वो आपके लिए ये रहा, पटना में स्थित गोल घर का निर्माण किसके शासनकाल में किया गया था? तो इसका जवाब होगा option number A, Lord Cornwallis के शासनकाल में इसका निर्माण किया गया था। आपके लिए एक छोटा सा होमवर्क दे रहा हूँ, कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि गोल घर जो है इसके वास्तुकार कौन है, किस व्यक्ति ने इसका डिज़ाइन बनाया था। ठीक है, और इस वीडियो में एक होमवर्क और मैं आपको दे रहा हूँ और ये होमवर्क आपका छब्बीसवां क्वेश्चन है, इसका कमेंट सेक्शन में जवाब ज़रूर देंगे। ठीक है, बस दोस्तों इस वीडियो में बिहार से चुनिंदा इतने ही क्वेश्चन का एक बहुत बेहतरीन कलेक्शन था जो आपके लिए लाया गया था। वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे और वीडियो को अंत तक देख लीजिए। अगर एक बार में चीज़ें नहीं याद हो तो एक दो बार और इसको रिपीट कर लेंगे, अपनी कॉपी में नोटबुक बना लें ताकि इसे ज़्यादा समय तक आप याद कर सकें। चलिए तो मिलेंगे हम लोग फिर से नेक्स्ट एपिसोड नेक्स्ट क्विज़ में और जानेंगे कुछ और चुनिंदा प्रश्नों के आंसर जो आपके एग्जामिनेशन में आपको मदद करेगा। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।